आठ दिन से घान उठाने नहीं आए बंगाल में झाड़ के वही नाले में लगा देते। फुकट के पगार ले रहे क्या वो?
देश की समस्या न्यूज़ चैनल।
आज पूरे भारत में कोरोना की महामारी चालू है। हर तरफ बीमारी फैली हुई है, वबा फैली हुई है। लेकिन आप देखिए धुलिया की महानगर पालिका के काम।
आठ दिन से घान उठाने नहीं आए गटर एकदम फुल हो गए।
गटर कुर्की गईले
काले बोलते हमको लाओ हमको लाओ बोलते।
मोहल्ले में ध्यान नहीं दे रहे।
बिल्कुल कोई नहीं आता इधर। कचरा तक आदमी उठाते।
रात दिन से बच्चे बीमार पड़ रहे हैं बीमार चालू है।
अरे बीमार गिर रहे और उसके अलावा बंगाल में झाड़ के वही नाले में लगा देते। फुकट के पगार ले रहे क्या वो?
ये जो कचरा आप आपने अभी देखा, ये तकरीबन दस दिनों से निकाल कर पड़ा हुआ है। यहाँ पर आवाम का, यहाँ की आवाम का कहना है कि पहले तो नगर पालिका के कर्मचारी आते ही नहीं है गटर निकालने, और कभी महीने दो महीने बाद एक आधी मरतबा आ जाते हैं तो ऐसे कचरा पड़ा रहता है दस दस दिन पंद्रह पंद्रह दिन ये आते नहीं है और वक्त पड़ने पर ये जो कचरा है वापस गटर में चला जाता है। अब आप देख सकते हैं कि पूरी नालियाँ भरी रहती है, ऐसे गंदगी होने की वजह से तरह तरह की बीमारियाँ फैल रही है। अभी जस्ट आज़ाद नगर की बात है कि तकरीबन वार्ड नंबर बारह में अभी पिछले हफ्ते में चार लोग डायरिया की वजह से मरे, ख़राब पानी की वजह से। तो ये हालात है, इसके जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार धुलिया महानगर पालिका ही है ना। आज गंदगी की वजह से जो अल्पसंख्याक भाग है, तो आप अल्पसंख्याक भाग का अगर सर्वे करते हैं धुलिया का, तो हर तरफ गंदगी पड़ी हुई है, हर तरफ गंदगी फैली हुई है। ना सफाई अधिकारी काम करने के लिए तैयार है, ना कर्मचारी काम करने के लिए तैयार है। आखिर मामला क्या है? कहीं इसमें दाल में काला तो नहीं है? आप देखते हैं कि जो नगर सेवक है, आज नगर सेवक को आवाम इसलिए चुन के दी देती है कि वो उनके वार्ड का, उनके भाग का काम अच्छे से अंजाम दे, और वो पगार भी इसीलिए लेते, उनको नगर पालिका से नगर पालिका से उनको पगार दी जाती है। लेकिन अगर नगर सेवक सफाई पर ध्यान ना दे, पानी पर ध्यान ना दे, आवाम के बार बार तकरार करने के बाद, तो इसका मतलब आप क्या समझोगे? आप ये जो वीडियो देखा है अभी, तो ये वार्ड नंबर तेरह की वीडियो है।
ये वार्ड नंबर तेरह नूर मस्जिद के पास की वीडियो है। यहाँ पर तकरीबन दस दिन से पूरे रोड पर कचरा निकाल के रख पड़ा हुआ है। उससे तरह तरह की बीमारी फैल रही है और आज हालात ऐसे हैं जो हर कोई जानता है। वहाँ की आवाम परेशान है, बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। ना तो सफाई अधिकारी काम करने के लिए तैयार है, ना कर्मचारी और नगर सेवक इनको क्यों नहीं बोलते। अब अगर आप देखा जाए तो ये सिर्फ मामला एक वार्ड का नहीं है, ये मामला हर वार्ड का है। तो हर वार्ड में क्यों क्यों ऐसी तकलीफ है? सबसे पहली बात तो ये है कि आयुक्त तो साहब को ये देखना चाहिए कि एक जो सफाई अधिकारी है उसके हाथ के नीचे कितने कर्मचारी नगर पालिका से दिए हैं, कितने ए, मतलब कर्मचारी है काम करने वाले, और उसमें से कितने लोग हाजिर रहते हैं और कितने लोग गैर हाजिर रहते हैं। अभी हमको पता ये चला है, आवाम का कहना ये है कि अगर एक सफाई अधिकारी के पास अगर जितने भी लोग हैं तो ड्यूटी पे महीने भर उसके आधे ही लोग आते हैं और आधे लोग जो है तो वो अपनी हाजिरी लगाकर चले जाते हैं और सफाई अधिकारी जो होते हैं तो उनको कुछ थोड़ा बहुत पैसा दे देते हैं, जिसकी वजह से वो उनकी हाजिरी लगा लेते हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ा भ्रष्टाचार है। और जो धुलिया की आवाम है तो इसके साथ एक बहुत बड़ा अन्याय है, एक जुल्म है। तो ये चीज़ को, ये चीज़ पर हमारे आयुक्त तो साहब को ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है। और इसी तरह अगर आप पानी की बात करें तो धुलिया के अंदर ना सफाई की व्यवस्था सही है, ना पानी की व्यवस्था सही है। और जो ठेका दिया गया है, जो धुलिया महानगर पालिका ने ठेका दिया है, वो आखिर मामला क्या है कि घंटा गाड़ी टैक्स तो आप बराबर वसूल करती है नगर पालिका आवाम से, तो फिर उनको सुविधाएं क्यों नहीं मिलती है? मूलभूत सुविधा जो आवाम के लिए वो क्यों नहीं मिलती है? घंटा गाड़ी हर गली में नहीं जाती है, वा एक वार्ड के अंदर एक से दो गाड़ी चलती है घंटा गाड़ी। जो ट्रैक्टर है तो दिन में एक वार्ड में, इतने बड़े बड़े वार्ड है धुलिया के, एक वार्ड में एक ही ट्रैक्टर भरकर जब जाते हैं तो दोबारा वो घान दोबारा लेकर नहीं जाते, जिसकी वजह वजह से पूरे वार्ड में गंदगी फैली रहती है। तो ऐसा क्यों? ये जो कंपनी को ठेका दिया है तो इसको सिर्फ एक ट्रैक्टर रोज का एक वार्ड से ले जाने का ठेका है, या पूरे इतने बड़े वार्ड, जो बड़े बड़े वार्ड बने, आज चार वार्ड का एक वार्ड बना है, तो समझो कि चार वार्ड के अंदर क्या सिर्फ दो घंटा गाड़ी दी गई है क्या?
अब जो सड़कों पर घान जमा होती है, जो उखड़लों पे घान जमा होती है, उसका जिम्मेदार कौन है? ये तो वही कंपनी है ना, जो कंपनी इसका नगर पालिका से ठेका लिया है गंदगी का कचरा उठाने का। क्योंकि जिस वक्त जिस वक्त भी हर इलाके में घंटा गाड़ी घूमने लगेंगी, हर इलाके से घंटा गाड़ी अगर कचरा जमा कर कर ले जाएंगी तो ना तो गटर में कचरा मिलेगा और ना ही उखड़लों पे कचरा मिलेगा और ना वार्ड में कहीं गंदगी दिखेंगी। लेकिन इस पर नगर सेवक भी आवाज़ नहीं उठाते। आवाम से बात करने के बाद पता चला है कि जो है तो नगर सेवकों को सफाई अधिकारी से भी पॉकेट मिलता है और जो कंपनी है, जो कंपनी सफाई का ठेका लेती है तो वो थोड़ी सी रकम देकर बड़ा भ्रष्टाचार करती है। थोड़ी सी रकम दे देती है नगर सेवकों को, लेकिन इसका भ्रष्टाचार बहुत बड़े पैमाने पे होता है और जिसकी वजह से आवाम में तरह तरह की बीमारियां फैल रही है इन गंदगियों की वजह से। तो इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार कहीं ना कहीं हमारे नगर सेवक भी है, आयुक्त तो साहब भी है और मेरा मानना है कि कहीं हमारे जो नागरिक है, आवाम भी है, क्योंकि जब तक के नागरिक अगर जागरूक नहीं होंगे तो ये नगर सेवक ऐसे ही आवाम को बेवकूफ़ बनाएंगे और ऐसे ही अपना काम नहीं करेंगे। तो मेरा आवाम से कहना है कि आप जागरूक हो जाइए और फिर जागरूक होने के बाद अपनी बेदारी का सबूत दीजिए।